बिहार की ख़बर से करते हैं जहापर चौपर्स गोचाले ने सिक्षव ववस्ता की पोल खोल के रखती है लेकिन लगता है कि सिस्ट्म सुधरने की कोशिश करना ही नहीं चाहता वरना आरा के महराजा कॉलेज से फिर वही तस्वीरें सामने नहीं आती जिसने बिहार को शर्म सार कर रखा है आरा के प्रतिश्ठित महराजा कॉलेज में ग्राजुइशन पार्ट वन की परिक्षा चल रही है और नकल भी खुले आम चल रही है परिक्षवा देने वाले चोरी कर रहे है और इज़त बचाने की खातिर कॉलेज के प्रिंस्पिल नकल की पड़ची छिपा रहे है आप तस्वीरों में भी देख सकते हैं कि किस तरह खुले आप नकल का ये खेल हो रहा है तो टॉपर्स को लेकर ही सूर्ख्यों में आया बिहार वो टॉपर्स जिनको अपने सब्जेक के बारे में पता ही नहीं है सब्जेक का नाम भी वो सही तरीके से नहीं ले सकते लेकिन टॉप कर गया कि अभी कई लोग प्रयास करता है तो हम लोग ले लेते हैं तो वाकर यही सवाल है कि आ बिहार सीखने को तयार नहीं है अभी पिश्री दिनों 21 से पूरा मामला सामने आया लेकिन अभी भी ये कहें कि कोई भी सबक नहीं लिया जा रहा है तो ऐसा नहीं है जिसरे से हम कह रहे हैं कि बिहार में ऐसा पहली बार हुआ हो बलकि फरजी टॉपर्स और खुले आम नकल के बीच उम्मीद की तस्वीरे भी सामने आई है गया की छोटी से गाउं के कई बच्चों ने आयाइची पास किया है और इन बच्चों ने अपनी कड़ी मेहनत से गरीबी को भी माद दी और काम्याबी की एक नई अबादत लिखी है मनीश कुमार आरा से हमारे साथ है मनीश एक तरफ आरा में नकल हो रही है यह कहें सबक लेने को तयार नहीं है वही गया का छोटा गाउज जो एक मिसाल पेश कर रहा है जी देखिए निश्यतों के यह कहा जाया कि बिहार में सिक्षा व्वस्था के खुल्याम खिली उड़ाई आ रही है आरा कि यह जो तस्वीर है यह पहले भी नकल की कई तस्वीर हम लोगों में सामने लाकर रखी है जहां खुल्याम लोग नकल करते हैं और यह नकल करना यह मनीश की इस तरह से फर्जी टॉपस सामने आये थे उसके बार कहीं न कहीं सकती होनी चाहिए थी यह कहें कि अभी प्रशासन बोर्ड सभी कहीं न कहीं आखें मूंदे बैठे हुमें प्रशासन की अगर बात की जाए तो मैंने आप से पहले भी कहा कि खुल्याम खिली उड़ाई जा रही है तो यह देखा जा रहा है कि बिहार की पूरी तरह से चर्मरा आती गई है जी बिलकुल और इसी की तस्वीरे सामने आती है चलिए बनी जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद